तो आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Chemical Technical में। दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का Introduction, Proccesing, इंडस्ट्रियल Proccesing. आज इस वीडियो में पूरा वीडियो, वीडियो, वीडियो पूरा लॉन्ग हो सकता है, तो बने रहिए वीडियो में एंड तक। तो दोस्तों चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, बिना देरी के शुरू करते हैं। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जैसा कि हमारे चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो चलते हैं। हेनरी कैवेंडिश सत्रह सौ इकतीस से अठारह सौ दस सन में ईस्वी में, सन सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में हाइड्रोजन को शुद्ध अवस्था में प्राप्त किया। सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में फ्रांसीसी रासायनिक रसायनज्ञ लेवाजियस ने इसे हाइड्रोजन नाम दिया। हाइड्रोजन वर्ड ग्रीक लैंग्वेज के दो वर्ड से मिलकर बना है, हाइड्रो प्लस जन, जिसका अर्थ है जल का निर्माण कर, निर्माण करता। ठीक है। पृथ्वी पर हाइड्रोजन स्वतंत्र अवस्था में विद्यमान रहती है, बट वायुमंडल में अल्प मात्रा में पाई जाती है। जल एवं प्राकृतिक तेल तथा गैस एवं एयरबोनिक पदार्थ में हाइड्रोजन अत्यधिक मात्रा में पाई जाती है। ठीक है, पृथ्वी पर हाइड्रोजन स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है, बट वायुमंडल में अल्प मात्रा में पाई जाती है, कम कम मात्रा में है। जल एवं प्राकृतिक तेल तथा गैस एवं जल, प्राकृतिक तेल और गैस में, गैस के पदार्थों में हाइड्रोजन अत्यधिक मात्रा में पाई जाती है, तो इनमें यह हाइड्रोजन अत्यधिक पाई जाती है। अब चलते हैं industrial Proccesing of hydrogen. Industrial Proccesing इसका क्या होता है? हाइड्रोजन का इंडस्ट्रियल निर्माण कई विधियों द्वारा किया जाता है। हाइड्रोजन के व्यावसायिक निर्माण की कई विधियां हैं। पहली है नंबर वन लेन प्रोसेस, धात्विक लोहे पर पानी की रिएक्शन। दूसरी है विद्युत अपघटन विधि, इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस।
नंबर थ्री है हमारा वाटर गैस की इंडस्ट्रियल निर्माण विधि में बने उपजात हाइड्रोजन के उपकरण। ठीक है, तो पहली हम पढ़ते हैं Proccesing, Lane Proccesing. Lane Proccesing होता है, इस विधि में तत्व आयरन के ऊपर जल वाष्प प्रवाहित करने से हाइड्रोजन की प्राप्ति होती है। क्या प्रवाहित? आयरन के ऊपर जल प्रवाहित करने पर जल से अभिक्रिया कराएँगे तो हाइड्रोजन प्राप्त होगा। तो आयरन का हमारा सूत्र होता है एफ ई प्रति एफ ई प्लस जल लेंगे और इसकी रिएक्शन करा देंगे, थ्री रेशियो फोर के पावे लेंगे, इसकी रिएक्शन कराएँगे तो F E three O four plus hydrogen अलग निकल जाएगा। ठीक है, अब प्राप्त F E three O four को अपचयित कर, करके पुनः लोहे को प्राप्त किया जाता है। इसमें दोस्तों अपचयित, इसमें ऑक्सीजन का अलग निष्कासन हो जाता है और आयरन अलग निकल जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो जाएगा। तो इसको F E three O four plus four C O carbon monoxide की उपस्थिति में इसको कराएँगे तो आपका एफ, एफ ई अलग हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो जाएगा। तो दोस्तों अब है हमारा दूसरी विधि है वाई इलेक्ट्रोलाइटिक मेथड्स। इस विधि से हाइड्रोजन को कैसे प्राप्त करते हैं? इस विधि में उच्च शुद्धता की हाइड्रोजन प्राप्त करने के लिए वाटर में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करने पर हाइड्रोजन की प्राप्ति होती है। इस मतलब जब शुद्ध वाटर उच्च शुद्धता हाइड्रोजन की प्राप्ति करने के लिए अगर वाटर में हम वो करंट को फ्लो करेंगे तो हमें हाइड्रोजन प्राप्त होगा। तो देखो कैसे होता है, two H two O liquid लिया हमने, इसमें करंट का फ्लो कर दिया, two H two gas hydrogen निकल गई, ऑक्सीजन अलग निकल गई। ठीक है, J delta H equal to plus पाँच सौ सैंतीस सड़सठ किलो जूल, मतलब हेनरी है, इसका टेम्परेचर दे रहा है, किलो जूल में दे रहा है, कैलोरी माप। सामान्य टेम्परेचर पर विद्युत अपघटन के लिए 1.23 वोल्टेज की विद्युत धारा फ्लो करते हैं। इस विधि में आयरन का यूज एनोड के रूप में करते हैं। इन दोनों इलेक्ट्रोड को प्रथम पृथक करके के लिए करने के लिए एस्बेस्टस डायफ्राम का यूज करते हैं। इस विधि में साठ से सत्तर डिग्री टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। मतलब इसमें टेम्परेचर कितने की आवश्यकता होती है? साठ से सत्तर डिग्री टेम्परेचर की इसमें आवश्यकता होती है। विद्युत अपघट अपघटन द्वारा निन्यानवे पॉइंट सात परसेंट प्योरिटी की छप्पन लीटर गैस प्राप्त की जा सकती है। मतलब कहने का तात्पर्य यह है, जब हमारे विद्युत अपघटन द्वारा हम निन्यानवे पॉइंट सात परसेंट प्योरिटी की गैस प्राप्त कर लेते हैं छप्पन लीटर, ठीक है। तथा हाइड्रोजन हाइड्रो हाइड्रोजन क्या युक्त मुक्त खाने योग्य तेल के लिए उपयोगी है। ये कह रहा है इसका कि हाइड्रोजन जो है हमारे मुख्य रूप से खाने के लिए उपयोगी है, तेल के लिए। हमारा तीसरा है, अब तीसरा हमारा मेथड्स है स्टीम हाइड्रोकार्बन रिफॉर्मिंग मेथड्स। इस विधि में जल वाष्प या स्टीम तथा हाइड्रोकार्बन के मिक्सचर की उत्प्रेरकीय अभिक्रिया द्वारा हाइड्रोजन गैस बनाई जाती है। रिएक्शन निम्न प्रकार है। तो रिएक्शन है हमारी C N H M plus N S two O arrow N C O plus कोष्टक M upon two plus N इस कोष्टक बंद एच टू। मतलब ये सूत्र दे रखा है आपका। इस टाइप से रिएक्शन करोगे किसकी, इस विधि से, तो इस टाइप की रिएक्शन को करना पड़ेगा। तो हम कार्बन मोनोऑक्साइड को लेते हैं और जल की उपस्थिति में इसको गला देते हैं। तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड आपका अलग हो जाता है, हाइड्रोजन अलग हो जाता है। अब इसका देखते हैं प्रोसेसिंग क्या है। इस विधि में हल्के हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन का उपयोग होता है। Natural gas, propane, butane ETC का उपयोग किया जाता है। नाफ्था का यूज उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है। नेफ्था, ठीक है, नेफ्था में जो आता है कार्बन।
मेथड प्रोब्यूट हेडेक ये आते हैं। प्रथम रिएक्शन रिफॉर्मिंग रिएक्शन है तथा यह ऊष्माशोषी है। दोस्तों सबसे बढ़िया ये ऊष्माशोषी है, ऊष्मा को अवशोषित करती है। अगर कोई भी हीट है या ऊष्मा इसमें से प्रोड्यूस होगी तो ये उसको अवशोषित कर लेगा। ये मेन पॉइंट अच्छा है इसका। अब दोस्तों इसका फिगर से देख लेते हैं, फिगर्स कैसा है। तो दोस्तों इसमें डेसप्यूराइजेशन सीट्स से शुरुआत होती है। इसमें यहाँ से आपको बताऊँ मैं, यहाँ से शुरुआत होगी प्रोसेसिंग का, चल चलेगी प्रोसेसिंग आपकी। यहाँ से रेफ्रिजरेटर रिफेमरस होकर के आपका ये फ्यूल ऐसे प्रोसेसिंग आएगी। ठीक है दोस्तों, हीट स्टैक फ्यूल एश शाफ्ट जैसे होकर के आपकी प्रोसेसिंग चलेगी। आपको अभी कुछ समझ में नहीं आएगा, आगे मैं प्रोसेसिंग का पूरे मेथड्स बताने वाला हूँ, तब आप फिगर्स को देख लीजिए तो आपको हाल तुरंत समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए एंड तक। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले। और आपने पिछले वाले लेक्चर भी आपने नहीं देखे हैं तो उनको जा कर के ज़रूर देख लें, जिससे कि आपको ये यह वीडियो और पिछला सिलेबस अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो दोस्तों प्रोसेसिंग इसकी देखते हैं। प्रोसेसिंग डिस्क्रिप्शन, इसका प्रोसेसिंग डिस्क्रिप्शन होता है हमारा, जो उसको डिस्क्रिप्शन मतलब ये होता है कि जो भी हमने फिगर से सीखा है उसका डिस्क्रिप्शन देना। फिगर से जो भी हमने सीखा है वो इसका डिस्क्रिप्शन देना कि आपने क्या सीखा है इस इस प्रोसेसिंग के बारे में, आपको इस फिगर के बारे में क्या पता है, ये आपको देना होता है। तो ये आपको मैं बता रहा हूँ। हाइड्रोकार्बन में कुछ मात्रा में सल्फर सल्फर जिसे डिस डिसल्फराइजेशन भेजा जाता है, जिसमें एक कैटालिस्ट होता है जो फीड से सल्फर को रिमूव कर देता है। मतलब इसमें डिसल्फराइजेशन में भैया जिसमें कैटालाइटिक लास्ट होता है जो फीड से सल्फर को रिमूव कर देता है। इस फीड को प्रोसेसिंग स्टीम में गर्म करके रिफॉर्मर रिफॉर्मर में भेजे जा देते हैं, भेज देते हैं। रिफॉर्मर में फीड को फ्यूल की हेल्प से बर्न करके मतलब करके, साफ करके या उसको प्रेस वॉश करके गर्म करते हैं, जिसे हाइड्रोकार्बन से हाइड्रोजन व कार्बन अलग हो जाते हैं। मतलब इसको वॉश करेंगे फिर गर्म करेंगे तो इसमें हाइड्रोजन से कार्बन, हाइड्रोजन और कार्बन अलग अलग हो जाएँगे। यह कार्बन O2 से रिएक्शन करके कार्बन डाइऑक्साइड बना लेता है। अब हाइड्रोजन H2 जो बन, बनने के लिए फीड को पुनः वेस्ट हीट रेगुलेटर में डालते हैं, जिससे फीड का टेम्परेचर कम हो जाता है। 360 से अधिक टेम्परेचर पर फीड को हॉट एस टी शाफ्ट में डालते हैं। कैटालिस्टिक के रूप में सी फोर का यूज करते हैं, जिससे फीड में present carbon monoxide carbon dioxide में बदल जाती है, मतलब C O comma C O two में बदल जाती है तथा फीड से हाइड्रोजन व carbon carbon dioxide C O two अलग हो जाते हैं। इस विधि को सॉल्यूशन टैंक्स में डालते हैं। यह सॉल्यूशन हाइड्रोकार्बन में प्रेजेंट होकर कार्बन डाइऑक्साइड को एब्सॉर्ब एब्जॉर्ब कर लेता है और हाइड्रोजन टैंक के ऊपर से प्राप्त कर ली जाती है। हाइड्रोजन टैंक के ऊपर से प्राप्त कर ली जाती है। हाइड्रोजन में कुछ सी एच फोर मिली होती है, जिसे मैथोमीटर टैंक से गुजार गुजारने पर वह कंप्रेस करके पूरे हाइड्रोजन प्राप्त की जाती है। ठीक है, अब इसका यूज देख लेते हैं। यूज ऑफ हाइड्रोजन, इसका यूज कैसे करते हैं हम? तो हाइड्रोजन का यूज सिंथेटिक अमोनिया के निर्माण में किया जाता है। हाइड्रोजन का जो सिंथेटिक होता है, जो अमोनिया के निर्माण में, जो अमोनिया हमारे तुम बनाते हैं एन एच थ्री, उसके निर्माण में हाइड्रोजन का प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोजन का प्रयोग अल्ट्रा अल्टरनेटर की कूलेंट में किया जाता है। इसका अपचायक के रूप में भी किया जाता है और डाइथाइल एल्कोहल के रूप में भी किया जाता है इसके निर्माण में। हाइड्रोजन हाइड्रोजन कार्बन मोनोऑक्साइड से रिएक्ट करके मेथेनल बनता है, ये भी सही है। हाइड्रोजन का प्रयोग करके मार्गेरिन मतलब कृत्रिम मक्खन का निर्माण किया जाता है। तेलों से वनस्पति घी बनाने में। तो दोस्तों इसके थे ये यूज। तो दोस्तों मुझे आशा है कि आपको वीडियो बहुत पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें और सब चैनल पर अभी तक नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जैसे कि हमारे चैनल पर वीडियो अपलोड हो तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने कॉलेज ग्रुप में दोस्तों में शेयर करें। ओके, धन्यवाद। अगर आपने और अगर आपने पिछले पार्ट्स को नहीं देखा है तो आप उन पार्ट्स को जा कर के देख लें। उसमें आप, आपको ऑक्सीजन का लिक्विफिकेशन करना, ऑक्सीजन का विधि मेथड्स बताया पूरा, और आपका हाई क्वालिटी की ऑक्सीजन कैसे प्राप्त करते हैं वो भी बताया गया। तो वीडियो को जा कर के देख लें क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ओके, धन्यवाद।